डिस्को किंग नाम से मशहूर सिंगर बप्पी लाहिरी को कौन नहीं जानता। उनकी एक और पहचान है हमेशा गोल्ड ज्वेलरी में लदे रहना। लेकिन Rajasthan के कन्हैया लाल के आगे तो Bappi Da भी फेल है। जी हाँ, क्योंकि कन्हैया हर रोज लगभग 3.5 किलो से भी ज्यादा का सोना पहने रखते हैं। यही वजह है कि देश भर में उनकी चर्चा हो रही है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि कन्हैया कुछ सालों पहले तक सब्जी का ठेला लगाते थे। तो कन्हैया लाल है कौन, आखिर ये कैसे बने इतने अमीर? चलिए देखिए इस रिपोर्ट में। कन्हैया लाल खटीक को मेवाड़ के बप्पी लाहिरी के नाम से जाना जाता है। हालांकि कन्हैया लाल का गाने और फिल्मों से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है, लेकिन कन्हैया लाल का सोना पहनने का शौक उन्हें बप्पी लाहिरी के नाम से पॉपुलर कर चुका है। कन्हैया लाल जब भी घर से निकलते हैं तो उनके गोल्ड ज्वेलरी को देखकर हर कोई हैरान रह जाता है। ऐसा ही नजारा देखने को मिला उदयपुर में, जब कन्हैया लाल उदयपुर कलेक्ट्रेट पहुंचे। आम से लेकर खास जिसने भी कन्हैया को देखा वो हैरान रह गया और बहुतों ने उनके साथ सेल्फी भी ली। कन्हैया लाल जो कुछ सालों पहले तक सब्जी का ठेला लगाते थे, लेकिन आज फलों का व्यापार कर कन्हैया लाल Rajasthan के गोल्डमैन बन गए हैं। चित्तौड़गढ़ के रहने वाले कन्हैया लाल ने सब्जी ठेले के बाद एप्पल का व्यापार शुरू किया, जो कुछ ही वक्त में चल पड़ा। इसके बाद कन्हैया को सोना पहनने का शौक चढ़ा। इसके बाद धीरे धीरे कन्हैया ने अपने शरीर पर 3.5 किलो सोना लाद लिया। कन्हैया के मोबाइल से लेकर चप्पल तक सब जगह सोना लगा हुआ है। कन्हैया लाल बताते हैं कि ये सोना पहनने का शौक सिर्फ उन्हें ही नहीं बल्कि उनकी पत्नी को भी है। कन्हैया ने बताया कि उन्होंने अपनी पत्नी के कहने पर ही लाइसेंसी रिवॉल्वर भी ले रखी है, ताकि किसी भी तरह की लूट से समय रहते बचा जा सके। कहा तो ये भी जा रहा है कि कन्हैया लाल कुछ समय पहले बप्पी लाहिरी से भी मिले थे और जब कन्हैया लाल को Bappi Da ने देखा तो वो भी हैरान रह गए। बहरहाल Bappi Da ही क्या, पूरे देश में जो कोई भी कन्हैया लाल की पिक्चर्स देख रहा है वो हैरान रह जा रहा है। फिलहाल आपकी स्टोरी पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये Video पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.